हेलो, गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज जो है अ, मैं दो दिन के बाद आपसे मिल रहा हूँ। एक्चुअली कुछ अ, आप समझ रहे हो, कुछ ना कुछ इश्यूज होते ही रहते हैं, तो कोई बात नहीं, फिर कंटिन्यू करते हैं। और यहाँ पे साइटोलॉजी को लेकर के मैं फिर से आ गया हूँ। तो साइटोलॉजी में अपन देख लिए थे, प्रोकैरियोटिक सेल्स तक देखे थे, और प्रोकैरियोटिक सेल्स के बाद जैसे ही बात करें तो आ, मतलब अपने को थोड़ा सा देखना पड़ेगा eukaryotic cells, then difference between the prokaryotic and eukaryotic cells. तो चलो लेट्स स्टार्ट। थोड़ा सा यहाँ पे बात करेंगे कि दोनों के दोनों सेल के कंडीशन में, जैसे प्रोकैरियोट को मैंने पहले डिस, डिस्कस करा, उसी तरह से यूकैरियोट में जो छोटे छोटे चीज़ें हैं उसको करने वाले हैं, लेकिन उसकी डिटेल्स जैसे डिफरेंसेस देखेंगे यूकैरियोट प्रोकैरियोट में, उस समय उस समय आ, उसके बाद आपका वन एंड ओनली जो है यूकैरियोटिक सेल्स के सेल ऑर्गेनेल वगैरह चलेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करेंगे कि ये जो है प्लांट सेल और एनिमल सेल में डिफरेंसेस की बात करेंगे, ये सब भी होगा। उसके पहले अपन स्ट्रक्चर को देखेंगे और तकरीबन यूकैरियोटिक सेल्स में फंडामेंटल चीज़ें क्या होता है। सबसे बड़ी बात है कि वो चीज़ें क्या होता है जो आपको डिफरेंसेस क्रिएट करते हैं in between the prokaryotic and eukaryotic cells. तो आ, मतलब कि बहुत सारे डिफरेंसेस है। एज लाइक आप प्लांट सेल के कंडीशन में क्या बोलते हो कि उसमें सेल वॉल होता, ठीक है ना, जैसे ही बात करते हो सेल वॉल होता है। उसके बाद जो है अपन बात करते हैं कि प्लास्टिड्स होते हैं, उसके बाद कहे तो प्लाज्मोडेस्माटा होते हैं प्लांट सेल के केस में, और एनिमल के केस में नहीं होता। दूसरी कंडीशन है कि प्लांट सेल में एक स्पेशल स्ट्रक्चर मतलब कि आ, कहे तो वैक्यूल, मतलब कि पूरे के पूरे यदि सेल के सेंटर में कहा जाए तो बड़ी सी बड़ी सी साइज की जो क्या होती है वैक्यूल होता है। तो ओवरऑल कहा जाए तो बहुत सारा डिफरेंसेस है। ये तो अपन देखें कि प्लांट सेल में क्या क्या जो है एक्स्ट्रा था, ठीक है ना। अब इसी के रिस्पेक्ट में अपन एनिमल सेल के कंडीशन में बात करेंगे तो एनिमल सेल के कंडीशन में क्या होता है कि इसकी इसकी डिटेल करने वाले हैं अपन। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करेंगे कि एनिमल सेल में जैसे ही बात करें तो वहाँ पे अपने को सेंट्रियोल दिखता है, सेंट्रोसोम दिखता है, ठीक है ना, और लाइसोसोम दिखती है। दूसरी बात है कि उसमें जो डिवीजन की बात करते हैं तो थोड़ा सा दोनों में डिफरेंसेस की बात करते हैं तो डिफरेंस में डिवीजन में जो होता है जैसे साइटोकाइनेसिस और कैरियोकाइनेसिस दोनों की बात करते हैं तो साइटोकाइनेसिस जो होते हैं प्लांट सेल में सेल प्लेट फॉर्मेशन मेथड, ठीक है, और एनिमल के कंडीशन में क्या होता है कि वहाँ पे आपको सेल फॉरो फॉर्मेशन मेथड होता है। तो दोनों के दोनों सिनेरियो अलग अलग चीज़ें अलग अलग दिखता है, बट कंडीशन क्या है कि जैसे ही अपन बात करेंगे कि भाई दोनों में डिफरेंसेस क्या है तो दोनों की डायग्रामेटिक अपन देखेंगे और प्लस जो है वहाँ पे थियोरेटिकल जो भी पोर्शन है उसको कवर करने वाले हैं। तो अपन चलते कहाँ पे आ, मतलब कि डिफरेंसेस के बारे में, मतलब कि यहाँ पे सबसे पहले बात करें तो अपने को यूकैरियोटिक सेल्स के बारे में बात करना पड़ेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं यूकैरियोटिक सेल्स के।
और यूकैरियोटिक सेल्स के कंडीशन में अपन बात करेंगे तो थोड़ा सा अपने को, आ, मूल पेज पे आना पड़ेगा और यहाँ पे बात करें तो अब दिखेगा आपको कि दोनों में डिफरेंसेस क्या-क्या है। पहले तो अपने को यूकैरियोटिक सेल्स के बारे में बात करना पड़ेगा कि what do you mean by eukaryotic cells. तो जिस तरह से हम लोगों ने प्रोकैरियोटिक सेल्स के बारे में डिफरेंसेस बताया और प्रोकैरियोटिक टर्म को जैसे एक्सप्लेन किया, उसी तरीके से अपन करेंगे क्या कि यहाँ यूकैरियोटिक सेल्स को क्या करेंगे, थोड़ा सा तोड़ मरोड़ करेंगे। तो तोड़ मरोड़ करने के लिए क्या है कि यूकैरियोटिक जो है मतलब कि सीधे शब्दों में बोला जाए तो ग्रीक वर्ड टाइप लगता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे अपने को देखना पड़ेगा कि you means होता है ट्रू, you means क्या होता है ट्रू, और you means होता है एडवांस। रियल मीनिंग ये लेके चलेंगे यू का एडवांस। वहाँ पे प्रोकैरियोटिक के कंडीशन में प्रो मतलब हो गया था फॉल्स और प्रिमिटिव, और कैरियोटिक तो दोनों के दोनों कॉमन टर्म है, वहाँ पे भी कैरियोटिक मतलब कैरियन और कैरियन मीन्स क्या होता है न्यूक्लियस, ठीक है ना। मतलब कि उस टाइप के सेल के बारे में अपन स्टडी करने वाले हैं जिसका न्यूक्लियस वेल ऑर्गेनाइज होगा। इसका कहने का मतलब क्या होता है कि that is a nucleus is bonded by the nuclear membrane. किससे बॉन्ड होता है? न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से बॉन्ड होता है। तो इसका मतलब है कि ओवरऑल अपन बात करें तो यूकैरियोटिक सेल्स को क्या कह सकते हैं कि वह उस टाइप का सेल जिसमें क्या होता है कि वेल ऑर्गेनाइज्ड न्यूक्लियस हो, that means कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट हो, और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जब प्रेजेंट होगा तो उसके अंदर साइटो न्यूक्लियोप्लाज्म भी कंटेन होगा और उसके अंदर जो है आपका न्यूक्लियोलस भी होगा। दूसरी फंडा क्या है कि प्रोकैरियोटिक के कंडीशन में मेम्ब्रेन बॉन्ड सेल ऑर्गेनेल अपन नहीं देखे, लेकिन यहाँ पे क्या दिखेगा, मेम्ब्रेन बॉन्ड सेल ऑर्गेनेल। तो क्या कह सकते हैं कि those type of cells which has well organised nucleus, ठीक है, वेल ऑर्गेनाइज न्यूक्लियस और क्या well organise nucleus and nucleolus and membrane bound cell organelle is present is known as क्या भाई, आप उसे क्या कह सकते हो, यूकैरियोटिक सेल्स। सीधे शब्दों में those type of cells which has a well organised membrane bound nucleus, nucleolus and membrane bound cell organelle are present, that type of cell is known as क्या, यूकैरियोटिक सेल्स। अब आगे जैसे ही बात करेंगे इसमें तो इसमें कौन-कौन सा, अ, मतलब कि ऑर्गेनिज्म इंक्लूड होगा। जैसे कहने का मतलब हो गया कि इसमें कौन-कौन से ऐसे, अ, जीव होंगे, ऑर्गेनिज्म होगा जो क्या होगा कि यूकैरियोट में आएँगे, क्योंकि यू क्या होगा यूकैरियोटिक सेल से बने होंगे। तो सिंपली टर्म कहा जाए कि यूकैरियोटिक सेल्स प्रेजेंट इन किस किस में, प्रोटिस्टा में होगा, प्लांटी में, प्लांट में होगा, एनिमल में होगा और फंजाई में होगा, ठीक है ना। सिर्फ और सिर्फ मोनेरा को छोड़ करके, मोनेरा को छोड़ करके जितने भी आपको मिलेगा सब के सब यूकैरियोट है, मोनेरा में अपन देखे थे ऑल ओवर क्या था, बैक्टीरिया। यहाँ पे सीधे शब्दों में बात करें तो एक बहुत ही खास चीजें आपको दिखेगा कि, अ, मतलब कि यहाँ पे मेम्ब्रेन बॉन्ड सेल ऑर्गेनेल की वजह से क्या होता है कि यहाँ एक कंपार्टमेंटलाइजेशन होती है। कंपार्टमेंटलाइजेशन कहने का मतलब है छोटी-छोटी बोगियाँ बनती है, मतलब छोटा-छोटा कोठरी बनेगा, छोटा-छोटा रूम बनेगा। तो रूम्स को क्या कर दिया, कंपार्टमेंट। तो एस लाइक का माइटोकॉन्ड्रिया तो एक अलग अपना कंपार्टमेंट होगा, क्लोरोप्लास्ट अलग कंपार्टमेंट होगा, लाइसोसोम का अलग कंपार्टमेंट होगा, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का अलग कंपार्टमेंट होगा, और, और बात करें तो गोल्जी बॉडी की अलग कंपार्टमेंट होगा। तो सारे के सारे कंपार्टमेंट, मतलब कि there is extensive characteristic features, extensive compartmentalisation of the cytoplasm through the membrane bound cell organelle, ठीक है ना। मेम्ब्रेन बॉन्ड सेल ऑर्गेनेल की वजह से क्या होता है, कंपार्टमेंटलाइजेशन होता है, कंपार्टमेंट बनती है, बॉगियां बनता है, छोटे-छोटे रूम्स बनते हैं, कमरे बनते हैं, ठीक है ना। तो ये, ये आपका कहा जाए तो सीधे तरीके से it's a characteristic features of the eukaryotic cell. यह यूकैरियोटिक सेल का अमुक क्या है जी, फीचर है, उसकी प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो क्या कहे कि, अ, मतलब eukaryotic cells there is extensive compartmentalisation of cytoplasm through the membrane bound cell organelle. Membrane bound cell organelle की वजह से क्या हो रहा है, कंपार्टमेंटलाइजेशन हो रहा है। तो सीधे तरीके से अपन बात करें बेटा कि यहाँ पे जैसे ही बात करेंगे कि एडिश मतलब कि in addition eukaryotic cells is variety of a complex locomotory organ, organ and cytoskeleton structure as like a microtubules है, माइक्रोफिलामेंट्स है, ठीक है ना। मतलब कि बहुत सारा ऐसे चीज जो क्या करते हैं कि उसको एक एडिशनल सपोर्ट देने का काम करता है यूकैरियोटिक सेल्स को। तो सीधे तरीके से कह सकते हैं क्या कि यहाँ पे आपको बात करें कि इसमें जेनेटिक मटेरियल ऑर्गेनाइज होता है into a chromosome. Genetic material बोले तो डीएनए, और डीएनए ऑर्गेनाइज हो जाता है। डीएनए क्या होता है, एक न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर डीएनए है। डीएनए की लेंथ कितना भाई, 2.2 मीटर। सोच सकते हो कि एक छोटा सा सेल जिसमें क्या कंडीशन है कि आप, आप अपने नेकेड आई से नहीं देख सकते, उसको देखने के लिए इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप चाहिए और उस माइक्रोस्कोप से अपन विजुअलाइज करते हैं सेल को। सेल के अंदर एक छोटी सी स्ट्रक्चर है, उस छोटी सी स्ट्रक्चर में क्या है कि सवा दो मीटर, 2.2 मीटर लेंथ का जो है डीएनए है। अब, अब समझ में आ रहा है मतलब कि वो कैसे होगा, मतलब कि घुलुर मुलुर पूरा का पूरा जो है एकदम, अ, ऊन के गोले टाइप हो जाएँगे, छोटा सा टिन्ना से एकदम। उसका क्या होता है कि वो 46, जैसे ह्यूमन बीइंग की बात करें तो 46 क्रोमोसोम 46 सेगमेंट में टूट जाते हैं और उसके ऊपर जो हिस्टोन प्रोटीन का आकर के कवरिंग लग जाती है, तो बन जाते हैं क्रोमोसोम। तो सिंपल तरीके से कहेंगे कि genetic material that is a DNA organise into chromosome. यहाँ पे यूकैरियोटिक सेल्स कहते हैं कि यूकैरियोटिक सेल्स जितने भी सारे के सारे यूकैरियोटिक सेल एक दूसरे के जैसे नहीं है। एज फॉर एग्जांपल प्लांट और एनिमल सेल को देख लो कि प्लांट सेल और एनिमल सेल में कितना फार फार डिफरेंट है, तो अपन कह सकते हैं डिफरेंस है तो कह सकते हैं कि भाई दोनों का दोनों सेल जो है एज यूजुअली सिमिलर है, एक जैसा है, बिल्कुल नहीं।
लेकिन प्रोकैरियोटिक सेल्स के बारे में बात करें तो बिल्कुल आपको सिमिलर दिखेगा, सारे के सारे स्ट्रक्चर और उसकी सब चीज़ एक जैसे दिखेंगे। लेकिन यहाँ पे अपन यूकैरियोटिक यूकैरियोटिक सेल्स के कंडीशन में बोले तो डाइवर्सिटी है, मतलब कि सारे के सारे all eukaryotic cells are not identical to one another. यहाँ पे लाइन है, आपको दिखता होगा बेटा, मतलब कि all eukaryotic cells are not identical as like a plant cell animal cells are differ from the each other, एक दूसरे से अलग में है। चलो मैं क्या करता हूँ, डिफरेंट डिफरेंट जो है आपको यहाँ पे क्या करता हूँ कि उसकी डायग्राम दिखाता हूँ जिससे कंप्लीटली विजुअलाइज हो कि what are the difference between the plant cell and animal cells. तो डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन भी होगा, अपन अपन लाइन में भी रिटन फॉर्म भी लिखे हैं कि डिफरेंसेस क्या क्या है, बड़ी बड़ी डिफरेंसेस जो जो आपको दिखता होगा उस डिफरेंसेस को अपन करने वाले हैं। तो चलिए लेट्स स्टार्ट. यहाँ पे अपने को दिख, देखना होगा कि पहले तो आपको छोटा-छोटा जो है डिफरेंसेस मैं बताता हूँ कि आप देख करके मेरी, मेरे, अ, अ, मतलब कि खुद का बनाया हुआ ये, अ, स्ट्रक्चर है, आप देख सकते हो इसको। इधर साइड में हमारा प्लांट सेल है और ये वाला जो है एनिमल सेल है। तो दोनों के दोनों स्ट्रक्चर आपको दिख रहा होगा, कहीं ना कहीं दिख रहा है। तो दोनों के दोनों स्ट्रक्चर में अपन बात करें तो एक एक करके थोड़ा सा इसकी सीन अपने को विजुअलाइज हो जाना चाहिए, कंप्लीटली विजुअलाइज हो जाना चाहिए। तो प्लांट सेल और एनिमल सेल के कंडीशन में बात करेंगे। ये क्या है बेटा, प्लांट सेल है और ये क्या है, एनिमल सेल। तो यहाँ पे जैसे ही बात करेंगे कि प्लांट सेल और एनिमल सेल में थोड़ा थोड़ा सुपरफिशियली अपन बाहर से मार्फोलॉजिकली देखें तो बहुत सारा चीज़ें दिख जाएगा। मतलब मार्फोलॉजिकल, अ, कहने का मतलब है कि उसके स्ट्रक्चर वाइज यहाँ देखें तो दिख जाएगा। क्या दिखेगा भैया कि ये जो, ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है that is a plasmodesmata that that are connection interlink, ये cytoplasmic bridge between the neighbouring cell. दो पड़ोसी सेल के बीच में क्या होता है, ये, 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 ये ब्रिज है, एक सेतु की तरह, एक पुला की तरह काम करता है, जो एक के कमी को दूसरा भरपाई करेगा एक दूसरे, ठीक है ना। मतलब कि यहाँ पे दूसरा कंडीशन है कि वैक्यूल की साइज इतनी बड़ी होती है कि जितने भी सेल ऑर्गेनेल है सारे के सारे सेल ऑर्गेनेल को क्या करते हैं, पेरीफेरी में पुश कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पे जैसे ही बात करो तो आपको न्यूक्लियस जो है सेंटर में नहीं दिखेगा, कहाँ पे दिख रहा है जी, बगल में, ठीक है, बगल में। यहाँ पे क्या दिखा, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस दिखा, बगल में है न्यूक्लियस, यहाँ पे न्यूक्लियस आपको बगल में, सारे के सारे सेल ऑर्गेनेल जो है साइड में पेरीफेरी में होगा। यहाँ पे माइक्रोट्यूब्यूल्स की बात करते हैं, माइक्रोफिलामेंट की बात करते हैं, माइक्रोट्यूब्यूल्स की बात करते हैं, इसकी सेल वॉल की बात करते हैं। ये सेल वॉल हो गया ऊपर वाला सबसे ऊपर, बीच में जो दिख रहा है बेटा वो क्या है, मिडिल लेमला, और सबसे अंदर वाला जो दिख रहा है वो क्या है, सेल मेम्ब्रेन। जैसे ही बात करेंगे कि यहाँ पे आपको दिखता होगा rough endoplasmic reticulum, R E R से मैंने डिनोट किया है, और लैम्डा टाइप जो है वाई शेप्ड जो स्ट्रक्चर दिखता होगा स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जो मैं दोनों के कंडीशन में दिखाया हूँ, ठीक है। यहाँ पे माइक्रोफिलामेंट यहाँ भी, यहाँ भी माइक्रोट्यूब्यूल्स, यहाँ पे सेंट्रोजोम एक एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर दिखता है और सेंट्रोजोम के अंदर जो है दो परपेंडिकुलर जो है क्या होता है, एक दूसरे के ऊपर, एक दूसरे के ऊपर क्या है, सेंट्रियोल प्रेजेंट है। कितने डिग्री पे बेटा, 90 डिग्री पे, ठीक है ना। यहाँ पे जैसे बात करते हैं इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम प्लांट सेल के कंडीशन में गोल्जी बॉडी हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया हो गया, यहाँ पे छोटे-छोटे जो स्ट्रक्चर दिख रहा है that is vacuole, temporary structure होता है, मे और may not be present, if present it is a temporary और स्मॉल इन स्ट्रक्चर, मतलब कि छोटे साइज में होता है। बट प्लांट के कंडीशन में क्या होता है कि ये सेंट्रल होता है, सेंट्रल लार्ज वैक्यूल होता है, जो वैक्यूल के कंडीशन में आपको सीधे तरीके से बात किया जाए तो it occupy 90% volume of the cell. आप समझ सकते हो कि कितने जगह को इसने ऑक्यूपाई करा, मतलब कि पूरे के पूरे प्लांट सेल्स में यदि बताएँ कि भैया यही तो सारे चीज़ दिखेगा, सारे के सारे सेल ऑर्गेनेल और साइटोप्लाज्म उसके पेरीफेरी में पुश होकर के ये धकेल देंगे उनको। इसमें जो राइबोसोम होता है दोनों के दोनों यूकैरियोटिक सेल्स पढ़ रहे हैं तो दोनों के दोनों में क्या एट्टी एस राइबोसोम होंगे। पेरोक्सिसोम यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, मतलब कि यहाँ, यहाँ, अ, अ, पेरोक्सिसोम। लेकिन जनरली क्या देखा जाता है कि पेरोक्सिसोम जनरली प्लांट के कंडीशन में होता है, ग्लाइऑक्सीसोम भी प्लांट के कंडीशन में, लेकिन पेरोक्सिसोम दोनों के कंडीशन में प्लांट सेल और, और एनिमल सेल दोनों में होता है। लेकिन ग्लाइऑक्सीसोम क्या होता है, यहाँ पे होता है। स्फेरोसोम के कंडीशन बोले तो it's also present may, may be present in animal cells but generally present in a plant cell. यहाँ पे बेटा प्लाज्मोडेस्माटा का मैंने चर्चा किया, पेरोक्सिसोम का चर्चा किया, माइटोकॉन्ड्रिया का चर्चा किया। तो माइटोकॉन्ड्रिया आप देखे होंगे कि यहाँ पे एक ही नंबर में है, यहाँ पे ज़्यादा नंबर में है, मोर इन नंबर। यहाँ पे क्लोरोप्लास्ट आपको दिखता होगा, क्या दिखता है, क्लोरोप्लास्ट दिखता है यहाँ पे, ठीक है। तो ये छोटी-छोटी मेरा डिफरेंसेस है। ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के अंदर ये क्रोमेटिन हो गया बेटा, ये क्रोमेटिन हो गया और छोटा सा स्ट्रक्चर जो दिख रहा है न्यूक्लियोलस हो गया। और ये जो है थोड़ा सा इनफोल्डिंग स्ट्रक्चर जो दिख रहा है that is a microvilli, ठीक है। यहाँ पे ये स्ट्रक्चर को अपन क्लियर करते हुए आगे चलेंगे और डिफरेंसेस को देखेंगे कि बड़ी बड़ी डिफरेंसेस क्या है कि plant cell, what are the difference between the heading ही अपना है कि प्लांट सेल और एनिमल सेल में डिफरेंस क्या है, डिफरेंस बिटवीन प्लांट सेल और एनिमल सेल। तो यहाँ पे चलते हैं बेटा कि ये, ये जो आपको दिखता होगा कि यहाँ पे मैंने फीचर लिया है कि उसकी जो है फीचर क्या है, यहाँ पे उसकी, अ, मतलब कि यहाँ फीचर बोले तो कैरेक्टर को लिया है, कौन-कौन कैरेक्टर वेरी करेंगे, प्लांट सेल्स हो गए, यहाँ पे एनिमल सेल हो गया। तो सेल वॉल प्लांट सेल में प्रेजेंट होता है बट एनिमल सेल में एब्सेंट होता है। Vacuole, large central vacuole present होता है यहाँ पे, वैक्यूल मे और may not be present, if present तो क्या होगा, टेम्परेरी होगा और स्मॉल इन स्ट्रक्चर होगा, बिल्कुल छोटा-छोटा होगा।
जैसे यहाँ पे अपन बात करते हैं प्लास्टिड्स का, तो प्लास्टिड्स यहाँ पे प्रेजेंट होता, प्लास्टिड यहाँ पे एब्सेंट होता है। सेंट्रियोल की बात करते हैं तो यहाँ पे एब्सेंट है और यहाँ पे क्या है, प्रेजेंट है बेटा। माइटोकॉन्ड्रिया की बात करते हैं तो माइटोकॉन्ड्रिया फ्यू इन नंबर में होते हैं, लेकिन इसकी क्रिस्टी के कंडीशन में बोला जाए तो क्रिस्टी जो है इसका क्रिस्टी का शेप अलग हो जाता है दोनों में। क्रिस्टी के कंडीशन में क्रिस्टी जो है दोनों के अलग-अलग, अ, सिनेरियो दिखेगा कि एक में जो है आपका ट्यूबुलर होगा, ट्यूब के जैसा होगा, ट्यूबुलर क्रिस्टी होगा, फ्यू इन नंबर माइटोकॉन्ड्रिया का होगा, माइटोकॉन्ड्रिया का नंबर फ्यू इन नंबर, यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया का नंबर मोर इन नंबर, ठीक है ना। ये प्लेट लाइक इसकी क्रिस्टी होती है, इसकी ट्यूब लाइक क्रिस्टी होती है। न्यूक्लियस के कंडीशन में बोला जाए बेटा तो push towards the periphery side by the sap vacuole. यहाँ पे यूजुअली कहाँ पे होता है, सेंटर में दिखाया, और आगे मैं दो चार डायग्राम आपको और दिखाने वाला हूँ जो क्लियर हो जाएगा। डिवीजन के कंडीशन में हम साइटोप्लाज्म के डिवीजन्स की बात करते हैं तो साइटोप्लाज्म का divisions by the cell plate formation method होते हैं। किसके कंडीशन में, प्लांट सेल के कंडीशन में सेल प्लेट। यहाँ पे फॉरो बनते हैं, मतलब कि खांचा बनते हैं, जैसे ये सेल है ऐसे ये खांचा बन जाएगा, तो फॉरो मीन्स क्या होता है, खांचा, सेल फॉरो। क्रिस्टल की बात करते हैं तो यहाँ क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर होता है। जैसे मान लो कि आप क-, अ, कुछ देखते हो, कुछ खाते हो, जैसे, अ, अ, गुआवा खा रहे हो तो उसमें क्रंची साउंड करके आते हैं, तो कुछ क्रिस्टल स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है। और यहाँ पे जैसे ही बात करें कि क्रिस्टल प्रेजेंट होती है, यहाँ पे क्रिस्टल एब्सेंट होता है। साइज की बात करो तो ये लार्जर साइज का होता है और ये क्या होता है बेटा, स्मॉलर साइज का होता है। प्लाज्मोडेस्माटा के कंडीशन तो ये हो गया कि दोनों के कनेक्शन हो गए, दो नेबरिंग सेल का प्लांट और, अ, प्लांट की दो नेबरिंग दो पड़ोसी सेल के एडजेसेंट सेल का क्या है, साइटोप्लाज्मिक ब्रिज है, जोड़ने वाला है साइटोप्लाज्म के एक्शंस के लिए। बट यहाँ पे क्या होता है कि adjacent cells are connected through the some junctions, tight junctions, adhering junction और गैप जंक्शन। यहाँ पे आपको जंक्शन जी जी जे लिखे हैं तो गैप जंक्शन हो गया। डेस्मोजोम, डेस्मोटिब्यूल्स बोलते हैं, यहाँ पे क्या हो गया, टाइट जंक्शन टीजे, ठीक है। यहाँ पे माइटोसिस की बात करते हैं तो यहाँ पे, अ, अ, मतलब कि हमने कहा था कि सेंट्रोजोम एब्सेंट होता, सेंट्रोजोम ही क्या करता है माइटोसिस के दौरान एस्ट्रल रेज की फॉर्मेशंस करता है, जो यहाँ पे नहीं एस्ट्रल रेज बनते तो कैसा माइटोसिस हो जाता है, एन एस्ट्रल, एन मतलब एब्सेंट। यहाँ पे एस्ट्रल या एम्पी एस्ट्रल मतलब कि एस्टर बनते और एम्पी एस्ट्रल हो गया। यहाँ पे जैसे ही बात करेंगे दूसरे डिफरेंसेस की तो लाइसोसोम की बात करो बेटा तो लाइसोसोम जनरली यहाँ पे एब्सेंट होता है, और यदि होता भी तो लोअर प्लांट की लोअर, अ, लोअर प्लांट के कंडीशन में कुछ में पाए जाते हैं। जनरली ये जैसे मैच्योरेशन स्टेज में जाते तो क्या हो जाता है, गायब हो जाता है, खत्म हो जाता है। जैसे यहाँ पे अपन बात करें तो क्या होता है कि मस्ट बी प्रेजेंट सेंट्रोसोम, तो इसीलिए इसमें क्या होता है मतलब कि लाइसोसोम तो यहाँ प्रेजेंट है तो सेंट्रोसोम के कंडीशन में तो यहाँ तो एस्ट्रल वाली बात हो गई। लाइसोसोम यहाँ रेयरली प्रेजेंट होता है, ठीक है ना। इसके काम कौन संभालते हैं, वैक्यूल।
ठीक है। यहाँ पे जैसे ही अपन बात करें तो मतलब कि ये must be present, lysosome must be present. Villi के कंडीशन में बात करो बेटा तो यहाँ पे नहीं होता, यहाँ पे होता है। अब चलो बड़ा बड़ा मैं क्या करता हूँ कि डायग्राम को लेकर के आपको दिखाता हूँ कि ये डायग्राम है आपका, मतलब कि ये प्लांट सेल्स की डायग्राम है। थोड़ा सा छोटा व्यू कर दूँ इसका तो आपको दिखेगा, बिल्कुल, अ, पूरा का पूरा दिखेगा। यहाँ पे देखिए बेटा, ये जो है आपको दिख रहा है, सारे के सारे चीज़ मैं मेंशन करवाता हूँ। ये जो दिख रहा है यहाँ पे रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, यहाँ पे मैक्रोट्यूब्यूल्स के कंडीशन में ये जो दिखता है, ठीक है ना, ये क्या है बेटा, वैक्यूल है, ठीक है, सेंट्रल लार्ज वैक्यूल हो गया। ये क्या हो गया, न्यूक्लियस हो गया। न्यूक्लियस के अंदर ये छोटी सी स्ट्रक्चर दिखता है न्यूक्लियोलस, ये गोल्जी बॉडी हो गया जो गोल्जी अपरेटस बोलते हो, और कहीं कहीं पे छेद दिखता है, दैट इज न्यूक्लियर पोर। और वो जो पूरे के पूरे जो इन्वेलप है उसको क्या बोलते हैं, न्यूक्लियर इन्वेलप या न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। ये वैक्यूल हो गया, मिडिल लेमला हो गया बीच में, और सेल वॉल हो गया ऊपर में, और इसके अंदर जो है अपन बात करते हैं तो प्रॉक्सिसोम की बात करते हैं, और इसके अंदर में साइटोप्लाज्म की बात करते हैं। तो यहाँ पे कुछ कुछ दिखा है स्ट्रक्चर, कुछ कुछ दिखा है यहाँ पे। अब क्या है, जैसे ही अपन बात करेंगे आगे की तरफ तो ये हमारा कौन सा सेल था, ये प्लांट सेल था। अब चलते हैं कहाँ पे, एनिमल सेल के कंडीशन में। तो एनिमल सेल में दिखता होगा कि ये देखिए, ये, ये, ये जो इनफोल्डिंग स्ट्रक्चर दिखता है, ये क्या माइक्रोविलाई है, विलाई माइक्रोविलाई, गोल्जी अपरेटस हो गया। यहाँ पे देखो बेटा, ये सेंट्रो, सेंट्रियोल है, इसके अंदर पूरे स्ट्रक्चर को सेंट्रोसोम बोलते हैं, पेरोक्सिसोम है, लाइसोसोम है, राइबोसोम है, फिर जो है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। यहाँ पे न्यूक्लियर, न्यूक्लियोलस की बात करते हैं, अंदर में न्यूक्लियर इनवेलप जो थीका है, इससे क्या होता है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, न्यूक्लियस ये हो गया, फिर जो smooth endoplasmic reticulum Y shaped structure आपको दिखेगा। तो कंप्लीटली हमने देखा दोनों के दोनों स्ट्रक्चर को। और थोड़ा सा क्लियर डायग्राम मैं दिखाता हूँ जो आपको थोड़ा सा, अ, अ, ये देखिए दिख रहा है, ये क्या है, प्लांट सेल, बिल्कुल दिखता होगा। यहाँ पे सारे के सारे स्ट्रक्चर जो कलर्ड व्यू मैंने दिया है, मतलब कि इसमें आपको, अ, एक डिफरेंसेस यहाँ पे देखो बेटा, ये डिफरेंसेस आपको दिख रहा है कि मतलब यहाँ पे, अ, अ, दोनों के डिफरेंस के बारे में बात करते हैं, plant cell versus animal cell. तो आपको क्या दिखता होगा कि ये जो दिख रहा है कि रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इस पे छोटे-छोटे दानेदार स्ट्रक्चर होगा जिसको क्या बोलते हैं, राइबोसोम। जो कैसा राइबोसोम होगा, एट्टी एस राइबोसोम होगा, ठीक है ना। यहाँ पे प्लाज्मा मेम्ब्रेन ये वाली, ऊपर सबसे ऊपर वाली स्ट्रक्चर, बीच वाली जो स्ट्रक्चर दिख रहा है बेटा मिडिल लेमिला, यहाँ पे न्यूक्लियस की बात करते हैं, न्यूक्लियर पोर की बात करते हैं, फिर जो है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की बात करते हैं, ये दिख रहा है। वैक्यूल की बात करो, टोनोप्लास्ट, जो वैक्यूल की मेम्ब्रेन होती है उसको क्या बोलते हैं, टोनोप्लास्ट बोलते हैं। और इसके अंदर साइटोसोल होता है। ये क्या है बेटा, माइटोकॉन्ड्रिया है। और ये क्या है, क्लोरोप्लास्ट है। तो छोटा-छोटा स्ट्रक्चर पे आपको गौर करना पड़ेगा और दोनों के दोनों डिफरेंसेस को मैं वाकई बिल्कुल दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे गोल्जी बॉडी के बारे में बेटा ये राइबोसोम हो गया, छोटा-छोटा जो दानेदार स्ट्रक्चर दिखता होगा। पेरोक्सिसोम, ये वाला स्ट्रक्चर, ये वाला स्ट्रक्चर जो दिख रहा है पेरोक्सिसोम, ये सेल वॉल है मोटी सी, ठीक है। अब चलो अपने को चलते हैं आगे एनिमल सेल के कंडीशन में। तो एनिमल सेल में क्या दिखता है कि ये सारे के सारे व्यू मैं दिखाना चाहता हूँ। अब आपको दिखता होगा कि ये पूरे के पूरे स्ट्रक्चर में यहाँ पे देखो, ये जो, ये जो दिख रहा है ये, ये इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ये स्मूथ, क्यों भाई, वहाँ पे राइबोसोम एब्सेंट है, ये न्यूक्लियस हो गया। और ये क्या हो गया, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, एक ही कवरिंग होगा प्लाज्मा मेम्ब्रेन, यहाँ पे न्यूक्लियर पोर इनवेलप होगा और इनवेलप भी है, न्यूक्लियर इनवेलप है न्यूक्लियस का, उसमें जो पोर है उसको न्यूक्लियर पोर बोलते। आगे चल के nuclear pore complex, nuclear pore के डिटेल करने वाले जब न्यूक्लियस अपन पढ़ेंगे, rough endoplasmic reticulum, ribosome, Golgi apparatus, mitochondria, ठीक है। यहाँ पे सेंट्रोसोम के बारे में बात करो बेटा कि दो सेंट्रियोल इसके अंदर होते हैं, एक दूसरे के परपेंडिकुलर होता है, ठीक है ना। माइक्रोविलाई की बात करते हैं, यहाँ पे माइक्रोट्यूब्यूल्स जो छोटे-छोटे स्ट्रक्चर है उसकी बात करते हैं। अब चलिए एक और डायग्राम मैं दिखाना चाहता हूँ जो अल्ट्रा क्लियर कर देगा आपको, सारे के सारे व्यू एकदम अल्ट्रा क्लियर कर देगा। यहाँ पे, यहाँ पे देख दिखाना चाहेंगे कि ये देखो बेटा कि आपका क्या है, ये जो दिख रहा है स्ट्रक्चर माइक्रोफिलामेंट है, ये मोटा सा स्ट्रक्चर माइक्रोट्यूब्यूल्स है, प्लास्टिड्स है ये, जैसे क्लोरोप्लास्ट एग्जाम्पल के कंडीशन में ये जो पोर दिख रहा है ना प्लाज्मोडेस्माटा, जो साइटोप्लाज्मिक ब्रिज के बारे में बात कर रहे थे, यहाँ पे पूरे के पूरे जो है स्ट्रक्चर में न्यूक्लियस है, ये सारे के सारे न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियोलस होगा, न्यूक्लियर पोर होगा, फिर inner membrane, outer membrane, double membrane होगा, क्रोमेटिन नेटवर्क होगा, इसके अंदर में गोल्जी एपरेटस है, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। यहाँ पे प्राइमरी वॉल और वॉल के बीच में जो मिडिल लेमला और सबसे अंदर वाला जो है सेल मेम्ब्रेन, ये क्या है बेटा, माइटोकॉन्ड्रिया। तो ये क्या हो गया आपका प्लांट सेल। यहाँ पे जैसे ही बात करेंगे एनिमल सेल के बारे में बात करते हैं तो आपको दिख रहा है ना कि ये माइक्रोविला हो गया, ये आउटर मेम्ब्रेन मतलब कि आउटर फोल्डिंग है, इनफोल्डिंग नहीं आउटर फोल्डिंग है। माइक्रोफिलामेंट हो गया, ये माइक्रोट्यूब्यूल्स हो गया, पेरोक्सिसोम, साइटोप्लाज्म, वैक्यूल, लाइसोसोम, ठीक है ना। यहाँ पे कंडीशन क्या है कि फ्री राइबोसोम होता है और राइबोसोम कितना बेटा एट्टी एस। यूकैरियोटिक सेल्स पढ़ रहे हैं, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियर पोर होगा, न्यूक्लियोलस, न्यूक्लियर शेप जिसे क्या बोलते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म, क्रोमेटिन होगा, ये रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये Golgi body, smooth endoplasmic reticulum, vacuole के कंडीशन में। तो ये पूरे के पूरे स्ट्रक्चर मैंने छोटा छोटा जो जो भी चीज़ें हैं आपका जहाँ पे भी क्लियर कट स्ट्रक्चर दिखता है वो सारे के सारे मैं किया। अब चलो बेटा इसके लिए जो है आपको थोड़ा सा चलना पड़ेगा आगे की तरफ।